हरहर महादेव जैमातादी देवताओं और पित्रों का इस्थान हिंदु धर्म में बराबर निश्चित किया गया है साल भर में पित्रों की निवरेत जो कारी किये जाते हैं वह विसेस रूप से पित्रपक्ष में किये जाते हैं हिंदु पंचांग के अनुसार पित्रपक्ष भादरपद महा के सुखल पक्ष की पूर्णिमा से आरंभ होते हैं यह अस्विन महा की अमावश्या को समाप्त हो जाते हैं ऐसे मैं आज इस वीडियो में जानेंगे पित्रपक्ष 2022 में कब से सुरू हो रहे हैं एक-एक संपूर्ण तिथियां की जानकरी आप सभी को आज इस वीडियो में मिलेगी जैसे कि पित्र अगर जिस घर में प्रसन होते हैं धन संपदा वनस ब्रद्धी इत्यादी निरंतर उस घर में ब्रद्धी होती चली जाती है ऐसे में स्राध्पक्ष में आवश्यक रूप से अपने पित्रों का तरपन दान पुन्यों के नाम का आवश्यक रूप से करना चाहिए ऐसे में इस वर्स 2022 में पित्रपक्ष 10 सितंबर 2022 सनिवार के दिन से सुरू हो रहे हैं पित्र पक्ष का समालपन 25 सितंबर 2022 को होगा इस दिन कृष्ण पक्ष की अमावश्यात तिथी होगी इस बात का आप सभी को ध्यान रखना होगा। इसके साथ जिन भी जातकों का अर्थाक मरतक व्यक्तियों का तिथी मालूम नहीं होती उनका स्वर्वपित्र अमावश्या के दिन स्राध्य त्यादी किया जाता है। क्रिष्ण पक्ष की चतूर्थी तिथी का स्राध किया जाएगा। 23 सितंबर को त्रियो दशी का स्राध रहेगा। इसके साथ 24 सितंबर को चतूर्थी का स्राध रहेगा। 25 सितंबर के दिन सरुपित्र अमावश्या की रूप में मनाई जाएगी। यसे में आवश्यक रूप से इन तिथियां को अपने पित्रों के नाम का जो उनकी तिथी पढ़ती हो उसके अनुसार स्राध करना न भूले। उनकी नाम का दान पुन्य विशेष रूप से करेपित्र जो है आशिरवात के रूप में अपने घर परिवार को विशेष सुक्सम्रदी से भढ़ते हैं इस बात का ध्यान रखते हुए अवश्यक रूप से अपने पित्रों के नाम का कुछ ना कुछ दान पुन्य करना ना अधिय।